हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट एनालिसिस देने वाला हूं। आज की डेट के अकॉर्डिंग टोटल 21 rrb के अंदर कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं, सीबीटी टू के लिए कितने लोग जाने वाले हैं और पर सीट कंपटीशन आज के डेट के अकॉर्डिंग कितना है। मेरे भाई बस एक दिन और बचा हुआ है, 19 तारीख का, आज 18 तारीख है, कल का डेट केवल बचा हुआ है। एक दिन के बाद इसका फॉर्म क्लोज हो जाएगा, उसके बाद मैं एक वीडियो और आपके लिए लेकर के आऊँगा। तो दोस्तों आज अगर किन्हीं को भरना है तो आप ये वीडियो देख सकते हो और दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हो। मैं कंप्लीट एनालिसिस यहाँ पे आपको दे रहा हूँ दोस्तों, यूट्यूब पे ऐसा वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है, जिसमें आपको संपूर्ण एनालिसिस किया गया है, कितने फॉर्म है यहाँ पे, सीबीटी टू में कितने लोग जाएंगे और पर सीट कंपटीशन कितना है। दोस्तों ये यदि आप एएलपी की तैयारी कर रहे हो तो मेरे भाई सीबीटी वन के लिए आपको किरण पब्लिकेशन का प्रैक्टिस वर्कबुक मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया बुक है दोस्तों, जिसे लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया गया है। मेरे भाई इस बार जो पैटर्न है आपका, जिसके अंदर एक घंटे के अंदर आपका 75 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 75 मार्क्स का होगा और इसके अंदर वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग होगा। तो इसे एकदम लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया गया है, जिसमें क्वेश्चंस जो है वो आपका मैथमेटिक्स, रीजनिंग, सामान्य विज्ञान और सामान्य जागरूकता के प्रश्न कवर किए गए हैं। मेरे भाई ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। आप चाहो तो नज़दीकी बुक स्टोर से परचेज कर सकते हो या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप परचेज कर पाओगे। अब चलिए मेरे भाई मैं आपको कंप्लीट डेटा प्रोवाइड कर देता हूँ सभी rrb का, ठीक है। तो सबसे पहला स्टार्ट करते हैं अहमदाबाद से, ठीक है। अब दोस्तों अहमदाबाद के अंदर यदि आप गौर करो तो टोटल फॉर्म जो फिलअप हुआ है वो चौवन हज़ार एक सौ सत्तासी है, ठीक है। आप देख सकते हो, आप बोलोगे फ्रॉड है ये वो है, तो मेरे भाई मैं आपके सामने रजिस्ट्रेशन नंबर भी पेश कर दिया हूँ, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर से भी आप देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चौवन हज़ार एक सौ सत्तासी, पैंतीस सौ सत्तर लोग जो है वो सीबीटी टू में अपेयर होने वाले हैं। आज के डेट के अनुसार से जो पर सीट कंपटीशन है दोस्तों वो पंद्रह है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलिए आप चाहो तो इसे कॉपी पे भी लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है, बाकी आपकी इच्छा। मेरे भाई गुवाहाटी जोन की बात की जाए तो गुवाहाटी जोन के अंदर टोटल जो फॉर्म फिलअप हुआ है वो बाईस हज़ार सात सौ सात हुआ है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, मैं आपको केवल अपना ही लिखा हुआ नहीं दिखा रहा हूँ, आप रजिस्ट्रेशन नंबर भी देख सकते हो, ठीक है। बाईस हज़ार सात सौ तीस। सीबीटी टू के अंदर नौ सौ तीस लोग यहाँ पे अपीयर होंगे और आज के डेट के अकॉर्डिंग जो पर सीट कंपटीशन है दोस्तों वो चौबीस है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अगला जो तीसरा जोन है मेरे दोस्तों वो है आ, कोलकाता, ठीक है। कोलकाता के अंदर यदि आप गौर करो तो उनसठ हज़ार एक सौ सत्तर फॉर्म फिलअप हुआ है।
इक्यावन सौ संतावन लोग सीबीटी टू में अपेयर होंगे और यहाँ पे पर सीट कंपटीशन जो है वो बारह है, ठीक है। चलिए अगला जोन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला जो जोन है दोस्तों वो आपका भुवनेश्वर है। भुवनेश्वर के अंदर टोटल पैंसठ हज़ार पाँच सौ पंचानवे फॉर्म गिरा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं इंडिकेट कर रहा हूँ ये बॉल के माध्यम से पैंसठ हज़ार पाँच सौ पंचानवे फॉर्म गिरा हुआ है और बयालीस सौ लोग सीबीटी टू में अपेयर होंगे। तो टोटल सोलह आज के डेट के अकॉर्डिंग पर सीट कंपटीशन है, ठीक है। देखिए यूट्यूब के ऊपर ऐसा आपको वीडियो नहीं मिलेगा, लोग जैसे तैसे ये बता दे रहे हैं कि भाई इतना फॉर्म गिरा है, इतना फॉर्म गिरा है, लेकिन मैं आपको ये कंप्लीट डेटा प्रोवाइड कर रहा हूँ कि सीबीटी टू में कितने लोग जाएंगे और पर सीट कंपटीशन कितना है, ठीक है। तो भाई वीडियो अच्छी लगी तो आपका भी एक कर्तव्य बनता है कि वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, ताकि इसी प्रकार के वीडियो आपको कंप्लीट एनालिसिस के साथ में मिलता रहे, ठीक है। चलिए अगला जो यहाँ पे जोन है वो भोपाल जोन है। भोपाल जोन के अंदर मेरे भाई टोटल फॉर्म की बात की जाए तो फॉर्म कितना गिरा है, छियासी हज़ार चार सौ अट्ठासी, ठीक है, छियासी हज़ार चार सौ अट्ठासी यहाँ पे आप देख सकते हो। मैं इंडिकेट कर दे रहा हूँ बॉल के माध्यम से, छियासी हज़ार चार सौ अट्ठासी, बयालीस सौ साठ लोग सीबीटी टू में अपेयर होंगे, पर सीट कंपटीशन बीस है, ठीक है। चलिए अगला बेंगलोर जोन है। बेंगलोर जोन के अंदर जो फॉर्म गिरा है वो एक लाख सात सौ अड़सठ है, एक लाख सात सौ अड़सठ है और सात हज़ार पंचानवे लोग सीबीटी टू में अपेयर होंगे। तो आज के डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे चौदह पर सीट कंपटीशन है, ठीक। अब चलिए अगला जो जोन है मुंबई जोन है। मुंबई जोन के अंदर फॉर्म जो गिरा है दोस्तों वो एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बेरासी है, ठीक है, एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बेरासी है, बेरासी सौ पाँच लोग सीबीटी टू में अपेयर होंगे, पंद्रह आज की डेट में पर सीट कंपटीशन है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो। चलिए अगला जो जोन है दोस्तों वो आपका सबसे हॉटेस्ट जोन है, लेकिन उतना भी ज़्यादा ये लोग बहुत ज़्यादा हवा बना दे रहे हैं, लेकिन मेरे भाई मेरे अकॉर्डिंग तो ये सेफ जोन है, ठीक है। देखिए लोग जो है जो अभी नया नया स्टूडेंट या फिर नया नया जो आईटीआई किए होंगे वो इस जोन में अप्लाई किए होंगे ज़्यादा सीट दे करके, लेकिन मेरे भाई यहाँ पे कंपटीशन उतना भी अधिक नहीं है। आप देख सकते हो दो लाख सत्तावन हज़ार पंद्रह फॉर्म गिरा हुआ है, उन्नीस हज़ार सात सौ चालीस लोग सीबीटी टू में अपेयर होगा, ठीक है। तो तेरह आज के डेट में पर सीट कंपटीशन है और यहाँ पे आपको नए लड़के ही देखने को मिलेंगे अधिकांश, जैसा कि आप समझ सकते हो भाई, ज़्यादा सीट दे करके नए लड़के जो पुराने तीन तीन चार चार पाँच पाँच साल से तैयारी करें मेरे भाई इस जोन में वो फॉर्म नहीं फिलअप करेंगे, ठीक है। तो आप चाहो तो रिस्क ले सकते हो, बाकी आपकी इच्छा। चलिए अगला जो जोन है रांची जोन। रांची यार शुरू शुरू में ठीक था, लेकिन अभी भी ठीक ही है, उतना भी ज़्यादा ये नहीं है। छब्बीस हज़ार आठ सौ चौदह फॉर्म फिलअप हुआ है, बाईस सौ पंचानवे सी बी टी टू में अपेयर होंगे यहाँ से, बारह पर सीट कंपटीशन है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी आप रिस्क ले सकते हो। चलिए मालदा की ओर आगे बढ़ते हैं। मालदा जो है आज अभी तक जो है सबसे सेफ जोन है, ठीक है। अब एक दिन में क्या ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा चमत्कार हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो एक दिन में बहुत ज़्यादा फॉर्म गिरने की भी बहुत ज़्यादा संभावना नहीं। जो थे लोग वो ऑलरेडी कल तक या फिर आज रात तक फॉर्म फिलअप कर दिए होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार आठ सौ चौदह फॉर्म गिरा है और बत्तीस सौ पचपन पर सीट कंपटीशन है, ठीक है। अब देखिए बत्तीस सौ पचपन पर सीट कंपटीशन है, माफ़ कीजिएगा बत्तीस सौ पचपन सेकेंड सीबीटी में जाएंगे और नौ पर सीट कंपटीशन है आज के डेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला जो जोन है दोस्तों वो सिकंदराबाद है। आप सिकंदराबाद भी देख ही सकते हो। आप सिकंदराबाद की बात की जाए तो हाँ, टोटल सत्रह एक लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ चौंतीस इतना फॉर्म गिरा है। ग्यारह हज़ार तीन सौ चौदह लोग सीबीटी टू में अपीयर होंगे, सोलह परसेंट कंपटीशन है यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला आगे आगे बढ़ जाते हैं हम लोग थोड़ा सा सिलीगुड़ी जोन। सिलीगुड़ी जोन में आप देख सकते हो बारह हज़ार सत्रह फॉर्म गिरा है, एक हज़ार पाँच लोग सीबीटी टू में जाएंगे, पर सीट कंपटीशन बारह है यहाँ पे, ठीक है। अगला जो जोन है दोस्तों वो मुजफ्फरपुर जोन है। मुजफ्फरपुर जोन की बात की जाए तो बहत्तर सौ तिरसठ लोग सीबीटी टू में अपीयर होंगे। भाई माफ़ कीजिएगा बहत्तर सौ तिहत्तर लोग फॉर्म गिरा है, ठीक है। पाँच सौ सत्तर जो है वो सीबीटी टू में अपीयर होगा, तेरह परसेंट कंपटीशन है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं तिरुवनंतपुरम की ओर। तिरुवनंतपुरम की स्थिति ठीक ठाक है दोस्तों, दस हज़ार सात सौ चौदह फॉर्म ही गिरा है और एक हज़ार पचास लोग अपीयर होने वाले हैं, तो पर सीट कंपटीशन मात्र दस है यहाँ पे। आगे जो जोन है दोस्तों वो पटना है, ठीक है। छियानवे सौ पंचानवे फॉर्म गिरा है और पाँच सौ सत्तर लोग सीबीटी टू में अपीयर होगा। भाई सत्रह परसेंट कंपटीशन है यहाँ पे, तो बहुत ज़्यादा नहीं है यहाँ पे, ठीक है। जम्मू श्रीनगर को देखिए तो जम्मू श्रीनगर के अंदर चौदह हज़ार तीन सौ सड़सठ फॉर्म गिरा है, पाँच सौ पचासी लोग सीबीटी टू में अपीयर होगा, टोटल पच्चीस परसेंट कंपटीशन यहाँ पे आज के डेट में है, ठीक है। अब भाई गोरखपुर की बात की जाए तो गोरखपुर की स्थिति थोड़ा बहुत डेंजर की ओर जा रही है, सोलह हज़ार अड़सठ अप्लाई हो चुका है, छः सौ पैंतालीस लोग इस सीबीटी टू में अपीयर होगा, पच्चीस परसेंट कंपटीशन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो जोन है हमारा भाई वो सदर्न रेलवे चेन्नई है, ठीक है, एस आर चेन्नई है, चार तैंतालीस लाख चार सौ छियासठ, माफ़ कीजिएगा मेरे भाई हो जाता है मिसमैच, तैंतालीस हज़ार है, ठीक है, तैंतालीस हज़ार चार सौ छियासठ फॉर्म गिरा है, बाईस सौ बीस जो है वो सीबीटी टू में जाएंगे और बीस परसेंट कंपटीशन है। सीट यहाँ पे एक सौ अड़तालीस मैंने लिखा हुआ है, एक सौ अड़तालीस को आप पंद्रह से गुना करोगे तो बाईस सौ बीस आता है, ठीक है। तो बीस आज के डेट में परसेंट कंपटीशन है। अगला जो जोन है दोस्तों वो आपका चंडीगढ़ है, ठीक है। चंडीगढ़ की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इक्कीस हज़ार दो सौ तिरानवे टोटल फॉर्म अप्लाई हुआ है, नौ सौ नब्बे सी बी टी टू में अपीयर होगा लोग, और भाई पर सीट कंपटीशन मात्र यहाँ पे बाईस है, ठीक है। अब चलिए आगे मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे भाई, मैं एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ यार, चैनल पर नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना और मेरे भाई वीडियो को लाइक कर देना। इतनी मेहनत से आपके लिए मैं सारा एनालिसिस लेकर के आया हूँ मेरे भाई। इस टाइप से वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा जिसमें आपको पर सीट कंपटीशन डिवाइड करके बताया जा रहा हो, ठीक है। लोग ऐसे तैसे बता दे रहे हैं भाई इतना फॉर्म अप्लाई हुआ इतना फॉर्म, मैं आपको रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ में कंप्लीट डेटा दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप इससे अपना जो समझ अपना विवेक, बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करके जिस भी जोन में चाहो आप भर सकते हो, ये आपकी इच्छा की, मैं आपको कोई सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि आप इस जोन में अप्लाई कर दो, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको एग्जैक्ट एनालिसिस दिखा दे रहा हूँ भाई, इस जोन के अंदर इतना परसेंट कंपटीशन है, बाकी आप अपना बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करो और जो भी जोन में चाहो भाई आप स्वतंत्र हो, भर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। चलिए चंडीगढ़ के बाद अगला जो जोन है मेरे भाई वो आपका अजमेर जोन है। अजमेर जोन के अंदर चवालीस हज़ार चार सौ एक फॉर्म अप्लाई हुआ है और चौंतीस सौ बीस परसेंट कम्पिटिशन, चौंतीस सौ बीस यहाँ पे सी बी टी टू में अपेयर होगा, तेरह परसेंट कंपटीशन है, ठीक है। चलिए अगला जो जोन है मेरे भाई वो आपका प्रयागराज है, इलाहाबाद है। प्रयागराज के अंदर छियासठ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी फॉर्म अप्लाई हुआ है, बयालीस सौ नब्बे लोग सी बी टी टू में अपेयर होंगे, सोलह यहाँ पे परसेंट कंपटीशन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल मैंने इक्कीस rrb आपको बता दिया, ठीक है। एक भी rrb को मैंने नहीं छोड़ा है, इक्कीस सौ rrb का मैंने कंप्लीट एनालिसिस दिया है। अब मेरे भाई इतना बताने के बाद छोटा सा आपका भी कर्तव्य बनता है कि अभी के बाद जो भी लोग फॉर्म को फिलअप करेंगे तो मेरे भाई आप अपना थोड़ा रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर केवल और अपना जोन को एक बार भेज दीजिएगा इस ईमेल पे जो कि है Pawan Kumar J nine eight five five at the rate Gmail dot com, ठीक है। तो मैं आपको आपसे ये आशा करूंगा मेरे भाई कि आप इस पे ज़रूर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना जोन को एक बार भेजेंगे, ताकि एक बार मैं फिर से आपको सही डेटा के साथ आपके सामने वीडियो को प्रस्तुत कर पाऊँ, ठीक है। तो ये हमारी आपसे अपेक्षा है, बाकी आपकी इच्छा। बाकी आप सभी दोस्तों से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।